सभी व्यूअर्स को मेरे चैनल की तरफ से हैप्पी होली। आज मैं लेकर आई हूँ होली की एक मिठाई जो मैं दो तरह से बनाऊंगी, एक fried और एक steamed. तो चलिए इस रेसिपी को फटाफट देख लेते हैं। तो आप बने रहिए मेरे वीडियो के पूरे एंड तक ताकि कोई भी स्टेप मिस ना हो। और जिसको fried खाना है वो fried तरीके से खाएगा और जिसको steamed खाना है ऑयल फ्री तो वो steamed खा सकता है। ये है lavang lata की रेसिपी। वैसे जो, जो lavang lata के जो फीलिंग है वो लोग अलग-अलग अपने तरीके से बनाते हैं, पर यहाँ मैं जो चीज़ यूज़ कर रही हूँ एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट, आप उस तरीके से बनाएं तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। एक बार ज़रूर इस तरीके से ट्राई करें। तो फ्रेंड्स चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम fried वाला बनाएंगे। तो इसके लिए हम एक बाउल ले लेंगे, इसमें ले लेंगे एक कप मैदा और एक कप मैदे के लिए हमने वन फोर्थ कप घी लिया है। घी की जगह आप oil ले सकते हैं या butter भी ले सकते हैं। तो पहले हमने घी थोड़ा ही डाला है तो इससे मोइन अभी नहीं बना, तो पूरा हम वन फोर्थ कप हम घी डाल देंगे। ये खस्ता ही अच्छा लगता है। तो देखिए इस तरीके से हम मिक्स करके अच्छे से दोनों हथेलियों में हम मिक्स करके मोइन को अच्छे से कर लेंगे और फिर देखिए ये बन जा रहा है। तो अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी करके इसका एक डो तैयार कर लेंगे। हमारा जो डो है वो ज़्यादा सॉफ्ट या ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए। तो एक मीडियम डो हम तैयार करके इसे रखेंगे। तो ये देखिए हमारा जो डो है तैयार हो गया है। अब हम एक इसे गीले कपड़े से ढक के और फिर पंद्रह मिनट तक रख देंगे ताकि ये सेट हो जाए। अब हम क्या करेंगे, तब तक चाशनी बना लेते हैं। तो इसके लिए हम डेढ़ कप चीनी लेंगे एक पतीले में और एक कप पानी लेंगे और इसमें उबाल आने देंगे। और जब इसमें उबाल आने लगे तब हम इसमें क्या करेंगे, दो क्रश्ड इलायची डाल देंगे और फिर हम थोड़े से kesar के धागे डालेंगे जिससे कि इसका फ्लेवर भी आएगा और इसमें जो कलर है भी कलर भी आ जाएगा थोड़ा सा। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं, येलो फूड कलर। तो इसको हम करके दो से तीन मिनट तक उबालेंगे। इसमें चाशनी में तार नहीं आना चाहिए। तो इसे हम करके और फिर इसे हम रख देंगे एक साइड से। देखिए ये फ्लोइंग कंसिस्टेंसी, इसमें तार नहीं आया है। अब हम क्या करेंगे, फिलिंग बनाएंगे। तो यहाँ हम एक पैन में khoya ले लेंगे। यहाँ हमने दो सौ ग्राम khoya लिया है। इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे क्योंकि ये बहुत गीला है, तो इसे भून कर हम तैयार कर लेंगे। इसे ज़्यादा भूनना भी नहीं है, इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। तो देखिए ये भून चुका है। अब हम निकाल के इसे एक बर्तन में रख देंगे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। जिस पैन में हमने खोए को भूना था उसी पैन में हम क्या करेंगे, तीन से चार चम्मच बेसन ले लेंगे और इसे बिल्कुल वैसे ही भून लेंगे धीमे आंच पे।
तब तक भूनेंगे जब तक कि ये थोड़ा सा कलर चेंज ना जाए और इसमें खुशबू ना आने लगे। ये है सीक्रेट इंग्रेडिएंट। इससे डालने से जो फीलिंग है उसमें एक सौंधापन आ जाता है। तो इस चीज़ को डालकर आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। वैसे तो इस फीलिंग में सिर्फ khoya और ड्राई फ्रूट ही पड़ता है, पर इस बेसन को ज़रूर एक बार डालकर आप ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी लगेगा। यहाँ हम कुछ ड्राई फ्रूट रख डालेंगे। तो ये है बादाम, काजू और ये है सूखा नारियल जिसको हमने ग्रेट कर लिया है, और थोड़ी सी किशमिश। ड्राई फ्रूट अपने हिसाब से आप डाल सकते हैं। एक चम्मच हमने ये इलायची पाउडर डाला है और ये है पीसी हुई चीनी। तो थोड़ा सा पीसी हुई चीनी डालेंगे और वैसे तो हम इसे चाशनी में डालना ही है। तो देखिए इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी जो फिलिंग है ये बनके तैयार हो जाएगी। तो ये फिलिंग हम दोनों लौंग लते के लिए बना रहे हैं, इसका ध्यान रखें। तो देखिए ये फिलिंग हमारी तैयार हो गई है। अब हम क्या करेंगे, ये जो आटा है ये भी सेट हो गया, तो इसके एक बार और हम इस तरीके से कर लेंगे और इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। जितना छोटा आप lavang lata बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से आप इसके बॉल्स बना लें। और अब हम इसे बेलेंगे। इसे हमें बिना सूखा आटा लगाए ही बेलना है और इसको हम पूरी की शेप में बेल लेंगे। इसे न ज़्यादा मोटा न ज़्यादा पतला करना है, बीच में थोड़ा सा मोटा रहे पर साइड से पतला कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से पूरी की शेप में हम इसे बेल लेंगे और इसे बेलने के बाद इसको हम भर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम पूरी बनाने के बाद इसे बीच में फिलिंग को हम इस तरीके से रखेंगे और फिर हम क्या करेंगे, साइड से थोड़ा-थोड़ा पानी लगा लेंगे। तो इस तरीके से पानी लगाने के बाद एक तरफ से लेकर इस तरीके से हम बिल्कुल बंद कर लेंगे और दूसरी तरफ से भी इस तरीके से फोल्ड करने के बाद हम इसको फिर पलट देंगे। अच्छे से इसे हमें बंद करना है ताकि ये खुले ना। और इस तरीके से करने के बाद देखिए ये हमारा तैयार हो गया और इसमें बीच में हम एक लौंग लगा देंगे और ये हमारा जो lavang lata है बिल्कुल तैयार हो गया है। इसी तरीके से बाकी के भी हम भर लेंगे। तो एक और दिखाते हैं आपको कैसे भरना है। तो देखिए यहाँ पे हम इस तरीके से फिलिंग को रख देंगे बीच में और फिर साइड से हम पानी लगा के और इस तरीके से हम बिल्कुल ले आकर साइड में इसको बिल्कुल बंद कर लेंगे और फिर दूसरे तरफ से भी इस तरीके से करके हम अच्छे से पैक कर लेंगे और फिर पलट के इस तरीके से हम दोनों तरफ से करके और बीच में हम इसमें एक लौंग लगा लेंगे। तो इस तरीके से हम सभी लौंग लते को तैयार कर लेंगे और फिर हम इसे फ्राई करेंगे। तो सभी लौंग लते को हमने भर लिया है। अब देखिए तेल यहाँ हमने रख दिया था गर्म होने के लिए। तेल हमारा जो है मीडियम गर्म होना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो जो lavang lata है उसमें बबल्स बन जाएंगे ऊपर से तो अच्छा नहीं रहेगा। और इसे मीडियम फ्लेम पर ही, मीडियम आंच पे, मीडियम तेल गरम हो उसी पे हमें इसे फ्राई करना है। और देखिए गोल्डन होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे और इस तरीके से फ्राई होने के बाद हम इसे निकाल लेंगे। और फिर निकालने के बाद हम क्या करेंगे, इसको चाशनी में डाल देंगे और फिर ढक देंगे। इसी तरीके से सभी लौंग लतों को हम तल के और फिर इस syrup में डाल देंगे। इसे हमें ज़्यादा देर तक नहीं रखना, सिर्फ आधा घंटा के लिए ही रखना है। अब चलिए हम दूसरा वाला स्टीम्ड जो lavang lata है उसके लिए देख लेते हैं। यहाँ हमने कढ़ाई लिया है, इसमें हमने एक कप सूजी लिया है। सूजी आप कोई भी ले सकते हैं और इसे हमें थोड़ा सा भूनना है, सिर्फ दो, एक से दो मिनट भूनना है। इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए, थोड़ा सा कच्चापन ख़त्म हो जाए। और फिर हम इसमें क्या करेंगे, एक कप दूध डालेंगे और दूध डालने के बाद भी इसे अच्छे से लगातार चलाते रहेंगे। और इस तरीके से चलाते चलाते जब ये थोड़ा सा डो वाले कंसिस्टेंसी में आ जाए तब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे ढक कर रख देंगे पाँच मिनट के लिए। और फिर इसका हम डो तैयार कर लेंगे। तो देखिए ये डो की कंसिस्टेंसी में आ गया है और अब हम इसे गैस ऑफ करके इसे ढक के रख देते हैं। यहाँ पे हम मिक्सिंग बाउल ले लेंगे और इसमें जो डो बनाए थे ये सूजी का, इसको डाल देंगे और अब हम इसको मसल के एक डो फॉर्म में तैयार कर लेंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल रहे हैं और आधा चम्मच ghee और इसको इस तरीके से अच्छे से मसलते हुए पूरा डो फॉर्म में कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो मेरी उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। अगर आपको लगे कि आटा ज़्यादा टाइट है और डो फॉर्म में नहीं आ रहा, थोड़ा सा पानी आप ज़रूर इसमें मिक्स कर लें। और देखिए ये डो है तैयार है, तो इसको हम गीले कपड़े से ढक के थोड़ी देर रख देंगे। और ये जो lavang lata हमने डाला था ये बिल्कुल हो गया है, तो इसको हम निकाल कर एक प्लेट में रख देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा syrup है वो निकल जाए और ये ज़्यादा सोख भी ना करे। तो देखिए इस तरीके से हम निकाल कर इसको साइड में रख लेंगे। अब चलिए फ्रेंड्स हम दूसरा वाला lavang lata तैयार करते हैं। तो देखिए ये डो तैयार है। इस तरीके से हम एक प्लास्टिक का शीट लेंगे और दोनों तरफ से ghee लगाने के बाद इसके बॉल्स बना के और इस तरीके से हम बेल लेंगे। वैसे डायरेक्ट बेलेंगे तो ये चिपकेगा और इस तरीके से हम प्लास्टिक के अंदर करेंगे तो नहीं चिपकेगा। और इस तरीके से पूरी की शेप में हम बना लेंगे और फिर इसे हम भरेंगे। तो अब चलिए इसे हम भर लेते हैं। तो देखिए बिल्कुल चिपकेगा नहीं। ये देखिए इस तरीके से हम एक तरफ से निकाल लेंगे और बीच में हम फिलिंग को रख देंगे। और इस तरीके से रखने के बाद हम थोड़ा-थोड़ा पानी लगाएंगे साइड में दोनों तरफ। और देखिए इस तरीके से लगाने के बाद इस प्लास्टिक के साथ ही हमें इसे इस तरीके से करके चिपका देना है पूरा अच्छे से। और फिर हम धीरे-धीरे करके इसको हटा लेंगे और फिर दूसरी तरफ से इसी तरीके से हम उसके ऊपर फिर इस तरीके से कर लेंगे, आप देख सकते हैं। और इस तरीके से चिपकाने के बाद फिर हम इसे पलट लेंगे, बिल्कुल जैसे हम मैदे वाला बनाए थे। और इस तरीके से करने के बाद साइड से भी बिल्कुल आराम आराम से फोल्ड करेंगे ताकि ये टूटे ना। अगर थोड़ा बहुत टूट भी जाता है तो इसको अच्छे से आप दबा के सील कर लें। और देखिए इस तरीके से हम लौंग लगा देंगे और ये हमारा जो सूजी का lavang lata है बिल्कुल तैयार है। तो आइए देख लेते हैं एक और कैसे बनाते हैं इसको। इसी तरीके से प्लास्टिक की शीट में आप घी लगा के और इस तरीके से आराम आराम से बेल लें। इसे बहुत ही सावधानी से बनाना है क्योंकि ये टूटने का डर है इसमें। और इस तरीके से हम करके और फिर इसको हम भर लेंगे तो देखिए ये आराम से निकल जाता है। अब हम इसके बीच में इस तरीके से फिलिंग रख देंगे और साइड में थोड़ा सा पानी लगा देंगे और प्लास्टिक के साथ ही इसी तरीके से हम देखिए साइड से सील कर लेंगे अच्छे से और इसे हटाकर अच्छे से सावधानी से और फिर दूसरी तरफ से इसी तरीके से कर लेंगे। तो इसी तरीके से हम सभी लौंग लतों को तैयार कर लेंगे और एक तरफ हम पानी रख देंगे बॉईल होने के लिए। तो देखिए ये सभी लौंग लते हमारे तैयार हो गए हैं। और अब हम क्या करेंगे, एक जाली वाला प्लेट लेंगे और इसमें थोड़ा सा घी लगाकर हम इसे ग्रीस कर लेंगे ताकि इसमें चिपके ना। और इस तरीके से घी लगाने के बाद हम सभी लौंग लतों को इसमें डाल देंगे और फिर हम इसे स्टीम करेंगे। फ्रेंड्स, अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि मेरी रेसिपी कैसी लगी। यहाँ मैंने पानी रख दिया था बॉईल होने के लिए और अब हम क्या करेंगे, इस प्लेट को इसमें इस पर रख के और फिर इसे ढक देंगे और इसको भी बंद कर देंगे और फिर हम इसे 15 मिनट तक स्टीम करेंगे। और 15 मिनट के बाद हम क्या करेंगे, इसको निकाल लेंगे। तो ये 15 मिनट हो गए हैं और ये हमारा अच्छे से कुक हो चुका है। अब हम इसको निकाल के और फिर जो syrup था, देखिए ये syrup है, इसमें हम डाल देंगे। तो एक एक को आराम आराम से हमें इसे डालना है ताकि टूटे ना बिल्कुल। और इसे भी डालकर हम आधा घंटा तक छोड़ देंगे। आपको जितना मीठा चाहिए, जितना इसमें syrup अंदर डालना है उस हिसाब से कर लें। और इसी तरीके से डालकर हम ढक के रख देंगे। इसको बीच में एक बार थोड़ा सा उलट पुलट कर देंगे ताकि सभी लौंग लतों में अच्छे से syrup अंदर चला जाए। तो इसे ढक के हम रख देते हैं। तो फ्रेंड्स, इस होली आप दो तरह से इस लौंग लते को ज़रूर एक बार ट्राई करें, fried और स्टीम। ये बहुत ही टेस्टी बना है और बहुत ही टेस्टी लग रहा है खाने में। और इसे हमने थोड़े से कटे हुए पिस्ते से गार्निश कर दिया है। आप चाहे तो इस पे चांदी वर्क भी लगा सकते हैं, जिस भी मन चीज़ से चाहे आप इसे डेकोरेट करना कर सकते हैं। और ये स्टीम्ड वाला देखिए, ये अंदर से बिल्कुल अंदर तक syrup चला गया है और देखने में कितना टेस्टी लग रहा है, उतना ही खाने में है। उम्मीद है आप सभी को ये पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप सभी को एक बार फिर से हैप्पी होली।